नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको अपना चैनल राज टीच में। दोस्तों, हम लोग देखेंगे कि bihar shikshak niyojan नियुक्ति चौरानवे हज़ार जो होने वाला है वो कब तक होगा और इसके बारे में बहुत ही बड़ी न्यूज़ निकल कर आया है। तो ये न्यूज़ भी देखेंगे कि क्या है और कब तक नियुक्ति होने वाला है, ये भी जानकारी हम लेंगे। तो आप लोग चैनल पर बने रहिएगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और एक बात कहना चाहूँगा कि दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि इस प्रकार के बिहार रिलेटेड किसी भी प्रकार के जॉब से रिलेटेड न्यूज़ लेकर सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से आपको मिलेंगे। तो चलिए देखते हैं कि क्या है। तो पहले हम लोग देखेंगे कि जो चौरानवे हज़ार शिक्षक का नियोजन होने वाला है तो उसके बारे में क्या आज न्यूज़ निकल कर आया है, ये देखेंगे। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए, यहाँ पर दिया गया है कि पंचायत चुनाव होने तक नहीं होगा शिक्षकों का नियोजन, यानी कि जब तक पंचायती चुनाव जो अभी बिहार में चल रहा है ये समाप्त नहीं हो जाता है तब तक आपका नियोजन नहीं कराया जाएगा। अर्थात नियोजन खत्म होते ही आप लोग का नियोजन कराना शुरू हो जाएगा, यानी नियुक्ति पत्र मिलने लगेगा। तो जैसे कि एक और न्यूज़पेपर निकला है तो उसमें लिखा गया है आपको कि जो सभी शिक्षक जो जिनका सिलेक्शन हुआ है उनको एक साथ में क्या किया जाएगा, नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। तो पहले तो देखते हैं कि कहा क्या गया है इस वीडियो में, इस न्यूज़पेपर में क्या कहा गया है। तो चलिए देखते हैं कि देखिए यहाँ पर लिखा गया है कि बिहार में पंचायत चुनाव समाप्त होने तक शिक्षकों का नियोजन नहीं होगा। राज्य निर्वाचन आयोग ने निर्देश माध्यमिक शिक्षा के अनुरोध एवं स्पष्ट करते हुए निर्देश दिया है कि माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षकों का नियोजन प्रक्रिया को आदर्श आचार आचार संहिता, अभी आचार संहिता लागू है, आचार संहिता के प्रभावी रहने की स्थिति में विभाग के प्रस्ताव पर आयोग का असहमति व्यक्त की जाती है। शिक्षा विभाग की ओर से निर्देश माध्यमिक शिक्षा के आयोग को पत्र लिखकर छठे चरण की नियुक्ति हेतु निर्धारित समय तालिका के आलोक में गतिविधि जारी जारी रखने पर अनुमति देने का अनुरोध किया था। आयोग के उप सचिव ने जिला परिषद नियोजन समिति द्वारा नियोजन की प्रक्रिया को संबंध संपन्न किए जाने के प्रस्ताव के संबंध में कहा कि जिले की परिषद परामर्शी समिति में जिले परिषद के एक सदस्य होते हैं। आदर्श आचार संहिता मार्गदर्शिका के भाग तीन में स्पष्ट अंकित कि केंद्र राज्य सरकार की कोई ऐसी नियोजन जिसके चयन क्रियान्वयन में पंचायती राज संस्था के प्रतिनिधियों की प्रत्यक्ष या परोक्ष भूमिका है, उनके कार्यान्वयन पर रोक रहेगी। यानी कि जब तक आपका आचार संहिता लागू है तब तक आपकी नियुक्ति नहीं होने वाली है। ये बिहार सरकार ने साफ-साफ कही है कि जब तक ले बिहार में चुनावी प्रक्रिया चल रही है तब तक आपकी नियुक्ति नहीं होगी। तो अब रही कि नियुक्ति होगी कब, तो देखिए जो चौरानवे हज़ार शिक्षक की नियुक्ति होनी है वो नियुक्ति आपको होगी दिसंबर फर्स्ट वीक से। दिसंबर, दिसंबर के फर्स्ट वीक से आपकी फर्स्ट वीक से नियुक्ति होनी चालू हो जाएगी। तो ये रहा आज का अपडेट है, आप हिंदुस्तान पेपर में जाकर देख सकते हैं। तो अगर इस प्रकार का कोई शिक्षक रिलेटेड न्यूज़ मिलता है तो हम सबसे पहले आपको देंगे, और जब तक शिक्षक प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाती है हम आपको अपडेट देते रहेंगे। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।